Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं Srishty Khera और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the university of Georgia के बारे में। अगर आप भी MBBS in Georgia के बारे में सोच रहे हैं या फिर the university of Georgia के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। So make sure you watch this video till the end, क्योंकि इस वीडियो में हम the university of Georgia के सारे फैक्ट्स, उसका ओवरव्यू, उसकी लैब्स, उसका प्रोग्राम, उसकी फीस, वहाँ का लाइफस्टाइल, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, वहाँ के हॉस्पिटल टाइप्स, वहाँ का क्लिनिकल एक्सपोजर, वहाँ का फूड, वहाँ के हॉस्टल, ईच एंड एवरीथिंग, ये सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। So make sure you watch this video till the end. Before I go ahead in the video, मैं आप सबसे पूछना चाहती हूँ कि अगर आप MBBS in Georgia के बारे में सोच रहे हैं तो आप किस यूनिवर्सिटी के बारे में सोच रहे हैं। See, before I go ahead and start about the University of Georgia, मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ। वो चीज़ ये है कि Georgia में बहुत सारी एक तो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, प्राइवेट कॉलेजेस हैं, और साथ में Georgia में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी नहीं हैं जो बहुत पुरानी हो, बहुत ही थोड़ी सी यूनिवर्सिटी हैं जो पुरानी हैं और जिनका बजट एक्चुअली में बहुत ज़्यादा हो जाता है। दूसरी चीज़ मैं आपको ये क्लियर करना चाहती हूँ कि जो थोड़ी सी यूनिवर्सिटीज़ भी हैं उसमें से हार्डली ही कुछ बच्चे हैं जो वापस पढ़ करके आए हैं। So if you are looking for MCI ratio, तो वैसा फैक्ट्स आपको MBBS in Georgia को लेकर के मिलना थोड़ा सा मुश्किल होगा। So now let's get started with the University of Georgia. जब हम बात करते हैं the university of Georgia, हम क्या करते हैं, हम जाकर के गूगल सर्च करते हैं about the University of Georgia. अब होता क्या है, university of Georgia एक यूनिवर्सिटी है जो यूएस में है और दूसरी है the university of Georgia जो Tbilisi में है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इसलिए मेक श्योर कि जब आप रिसर्च कर रहे हैं अपनी, तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि university of Georgia के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं the university of Georgia जो कि Tbilisi में है। अगर मैं इसके ओवरव्यू की बात करूँ, ये जो यूनिवर्सिटी है ये WHO, MCI, FAIMER, ECFMG, AMEE सब अप्रूवल एक्रेडिटेशंस इसके पास हैं। मतलब कि आप दुनिया में जहाँ पे भी चाहें आप सेटल हो सकते हैं उस कंट्री का एग्जाम दे करके। That is the first fact. Second thing, यहाँ पे करंटली 6000 स्टूडेंट्स हैं, मतलब कि बहुत सारे इंटरनेशनल और लोकल स्टूडेंट्स हैं, तो यूनिवर्सिटी को एनफ एक्सपोजर है आप लोगों को पढ़ाने का। उसके अलावा यूनिवर्सिटी जो है वो सिटी सेंटर में अवेलेबल है। देखो, सिटी सेंटर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम Georgia की बात करते हैं तो Georgia में जो पॉपुलेशन है वो ऑलरेडी कम है, specially when we compare it to India, तो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो इसलिए अगर हम Georgia जा रहे हैं तो हमेशा ट्राई करें कि आप Tbilisi में ही जाएं, और Tbilisi में भी ऐसी जगह पे ना जाएं जो कि बहुत ज़्यादा आउटस्कर्ट्स हो या फिर सेंटर से बहुत ज़्यादा दूर हो। Try to be in the Tbilisi area जहाँ पे पॉपुलेशन हो। देखो, फ़र्क नहीं पड़ता है आप आउटस्कर्ट्स पे हैं या कहीं पे भी हैं। Why we are avoiding outskirts is कि पॉपुलेशन कम हो जाती है।
बट ये जो यूनिवर्सिटी है ये ऐसे एरिया में है जहाँ पे पॉपुलेशन एग्जिस्ट करती है। अगर पॉपुलेशन एग्जिस्ट करती है इसका मतलब है कि आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर मिल जाएगा। But if you will go in a area की जहाँ पॉपुलेशन बहुत कम होगी तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। So coming back to the University of Georgia, ये ऐसी जगह पे है जहाँ पे पॉपुलेशन एग्जिस्ट करती है, डेवलप्ड सिटी है, तो बहुत सारी बाहर में भी आपको सारी फैसिलिटीज मिल जाएंगी। This university was established in 2004। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि बहुत सारी बहुत ज़्यादा पुरानी यूनिवर्सिटीज़ आपको Georgia में नहीं मिलेगी। So the same goes with the University of Georgia. ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और 2004 में ये इस्टेब्लिश हुई थी। बोलोग्ना प्रोसेस फॉलो करती है जिसकी वजह से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन काफ़ी अच्छी है। Now if I go ahead and talk about the fees structure of the University of Georgia, तो यहाँ की जो ट्यूशन फीस है it is six thousand dollars. However आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो हमसे स्कॉलरशिप्स के बारे में पूछते हैं। So you have that chance in the University of Georgia. In the University of Georgia हमारे पास Scholarship सीट्स अवेलेबल है and there is a chance that कि आपको 6000 ट्यूशन फीस ना भरनी पड़े। You might not have to pay six thousand dollars tuition fees, आपको वेवर मिल जाए and you might have to pay just five thousand dollars. तो आपको वन थाउजेंड डॉलर पर ईयर का वेवर मिल सकता है, Scholarship मिल सकती है। बट जो Scholarship सीट्स होती हैं वो काफ़ी लिमिटेड होती हैं। So make sure you book the seat as soon as possible, क्योंकि बाद में जाके Scholarship सीट्स मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। So that is one thing. छः हज़ार डॉलर तो हो गया जो आपकी ट्यूशन फीस है। अगर हम बात करते हैं वहाँ पे रहने और खाने की, रफली रफली थ्री थाउजेंड डॉलर तक का एक्सपेंस आता है फूड और हॉस्टल दोनों चीज़ें मिला करके फॉर एन ईयर। तो लगभग लगभग नाइन थाउजेंड डॉलर्स तो हो गया आपका ट्यूशन फीस, हॉस्टल, फूड। इसके अलावा टीआरसी, मेडिकल इंश्योरेंस और वीज़ा एक्सटेंशन के भी खर्चे होते हैं। टीआरसी और वीज़ा एक्सटेंशन एक ही चीज़ है, अगर आप टीआरसी ले लेते हैं तो हर साल वीज़ा एक्सटेंड नहीं करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। जब आप इन सारी चीज़ों की कॉस्टिंग एक्यूमुलेट करते हैं तो इंडियन रुपीज़ में लगभग लगभग 44 लाख तक की ये यूनिवर्सिटी आपको पड़ती है। So whenever we are talking about the budget, we are including tuition fees, hostel, food, medical insurance, visa extension, everything for complete 6 years. अब इसमें क्या चीज़ इंक्लूडेड नहीं है, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स और स्टूडेंट्स का क्वेश्चन होता है कि कुछ हिडन चार्ज है क्या, कुछ एक्स्ट्रा चार्ज है क्या। See, there is nothing like hidden charge. Will tell you everything in advance, but there are some things जो हम भी आपको नहीं बता सकते हैं, जो कि एक्स्ट्रा में चली जाती हैं, जैसे कि आपका personal expense. No one can define your personal expense, क्योंकि वो डिपेंड करता है आपके लाइफस्टाइल पे। That is in the extras. आपका जो पर्सनल एक्सपेंस है वो इस बजट के अलावा एक्स्ट्रा रहेगा। Second thing that would be extra is your travel.
देखो, Georgia में साल में दो महीने के लिए छुट्टी होती है। बहुत सारे बच्चे इंडिया वापस आते हैं और बहुत सारे बच्चे नहीं भी आते हैं। So it is up to you कि आपने साल में एक बार आना है, दो साल में एक बार आना है, छह साल में एक बार आना है या नहीं आना है, it's all up to you. तो हम उस चीज़ को डिफाइन नहीं कर सकते हैं। Also the ticket price is very fluctuating, तो कोई भी डिफाइन नहीं कर सकता। इसलिए आपका पर्सनल एक्सपेंस और आपका ट्रैवल Cost जो होता है वो हमेशा एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस में हम लोग लेकर के चलते हैं। उसके बाद चीज़ आती है करेंसी फ्लक्चुएशन। देखो, जो भी मैंने आपको एक्सपेंसेस बताए हैं वो करंट डॉलर रेट के हिसाब से बताए हैं, जो कि रफली रफली एटी रुपीज में इक्विवेलेंट चल रहा है इंडिया में। बट आगे जाकर के पूरे छः साल में ऑब्वियस है कि डॉलर का प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट करेगा। करेंसी फ्लक्चुएशंस जो भी होंगी that would be your extra cost. हो सकता है कि शायद आपके पैसे बच भी जाएं इनकेस डॉलर का प्राइस कम हो गया तो। So currency fluctuation is something that is an extra. तो एक्स्ट्रा में तीन चीजें हो गई, आपका ट्रैवल, आपका पर्सनल एक्सपेंस और करेंसी फ्लक्चुएशन। सो ये तो हो गई the university of Georgia के फीस और एक्सपेंसेस की बात। अब हम बात करते हैं वहाँ के हॉस्टल की और वहाँ के खाने की। देखो, हॉस्टल में ही आपको खाना मिल रहा है और हॉस्टल यूनिवर्सिटी से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। It is available at the walking distance. आप आराम से जा सकते हैं वहाँ पे, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और प्राइवेट वेंडर का ही हॉस्टल है। हॉस्टल जो है वो मोस्टली रूम्स जो है वो थ्री शेयरिंग है, बट कुछ रूम्स फोर शेयरिंग भी है, बट मेनली मैक्सिमम रूम्स जो है वो थ्री शेयरिंग है। यहाँ पे आपको एसी भी मिलेगा और हीटर भी मिलेगा। ना you must be wondering कि एसी भी है और सेंट्रली हीटेड भी है, तो ऐसा दोनों चीज़ें एक साथ एग्जिस्ट क्यों कर रही हैं? वो इसलिए एग्जिस्ट कर रही है कि Georgia का जो वेदर है वो मॉडरेट है, ना तो वहाँ पे एक्सट्रीम ठंड होती है और ना ही वहाँ पे एक्सट्रीम गर्मी होती है। तो स्टिल मौसम के अकॉर्डिंग आप अपने आप को एडजस्ट कर सको, इसलिए आपको वो दोनों चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है। You have the ACs as well and you have the central heating system as well in the hostel, in the university, दोनों जगह पे। उसके अलावा आपको रूम में शेयरिंग के लिए बेड मिलेगा, बेडिंग मिलेगी, पिलो मिलेंगे, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी, आपको ले जाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर मैं खाने की बात करूँ तो वहाँ पे आपको इंडियन फूड सर्व होगा and you will get breakfast, lunch, dinner, तीनों ही मील्स आपको मिलेंगे। तो बहुत ही कन्वीनियंट होता है जब हम लोगों को तीन मील्स मिल जाते हैं। Georgia में ये बहुत अच्छी बात है कि ऑलमोस्ट सब जगह पे थ्री मील्स मिलते हैं। However if you talk about Russia या यूक्रेन, वहाँ पे ऐसा नहीं होता था। So you have that advantage in Georgia. तो हॉस्टल जो है नीट एंड क्लीन है, हाइजीनिक है। और एक क्वेश्चन होता है पेरेंट्स का सेफ्टी के बारे में। अगर आप हॉस्टल में हैं तो आप बहुत ही सेफ हैं। Not just hostel, Georgia itself ही बहुत सेफ है। कंट्री को अगर आप देखेंगे सेफ्टी इंडेक्स पे तो नंबर सिक्स पे रैंक करता है। और अगर मैं हॉस्टल की सेफ्टी की बात करूं तो आपके पास सीसीटीवी हैं तो ऑब्वियस है कि आपको मॉनिटरिंग में आप हो, टाइम रिस्ट्रिक्शन है, टाइम रिस्ट्रिक्शन ज़रूरी भी है। उसके अलावा गार्ड्स हैं और ऑन कॉल एम्बुलेंस डॉक्टर है, तो एज सच सेफ्टी और सिक्योरिटी में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, specially when you are sending your child to the University of Georgia. अच्छे हॉस्टल्स हैं, अच्छा खाना है। Now coming on to the teacher and student ratio कि टीचर स्टूडेंट रेशियो कैसा है, क्योंकि क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए टीचर स्टूडेंट रेशियो अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऑन एन एवरेज 25 स्टूडेंट्स के ऊपर एक टीचर मिल जाएगा and the teachers are highly you know educated, काफ़ी ज़्यादा उनको नॉलेज है, काफ़ी ज़्यादा उनको एक्सपीरियंस भी है। So in the near future we are expecting कि जो एम सी आई रेशियो होगा the university of Georgia का वो भी अच्छा ही जाने वाला है, बिकॉज क्वालिटी एजुकेशन आपको मिल रही है और बुक्स जो है वो दोनों तरह से आपको मिल रही हैं, ऑफलाइन भी मिल रही हैं और ऑनलाइन भी मिल रही हैं। कुछ एक चीज़ें हैं जो ऑनलाइन पीडीएफ्स में हैं, कुछ एक चीज़ें हैं जो ऑन पेपर हैं और लाइब्रेरी की फैसिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है। आपको लाइब्रेरी में मोस्ट ऑफ द बुक्स मिल जाएंगी, तो आपका जो बुक्स का एक्सपेंस है वो बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है। और अगर आप ऑनलाइन पढ़ सकते हैं तो वो एक्सपेंस और ज़्यादा कम हो जाएगा, मतलब if you are okay to read on the screen तो वो एक्सपेंस और ज़्यादा कम हो जाएगा। तो लाइब्रेरी बहुत अच्छी है। अगर मैं लैबोरेटरीज की बात करूं, क्योंकि you know being a doctor हमें चाहिए कि हमारा प्रैक्टिकल बहुत अच्छा हो, तो प्रैक्टिकल अच्छा कब होगा? जब लैब्स अच्छी होंगी। यहाँ पे सिमुलेटेड हॉस्पिटल है। सो, बहुत सारी जगह पे जस्ट सिमुलेटर्स होते हैं, बट यहाँ पे सिमुलेटेड हॉस्पिटल है। सिमुलेटेड हॉस्पिटल से मेरा क्या मतलब है? सिमुलेटेड हॉस्पिटल से मेरा ये मतलब है कि पूरा का पूरा जो सेटअप है वो हॉस्पिटल जैसा है। इट इज़ जस्ट दैट कि पेशेंट्स की जगह पे वहाँ पे सिमुलेटर है। पूरा setup starting from the stretcher to the wheelchair to the reception area to the waiting या लाउंज, सब कुछ जैसा एक हॉस्पिटल में होता है, to the medicine cabinet, ICU, ये सब कुछ उन्होंने एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में डिजाइन कर रखा है। इट इज़ जस्ट दैट कि वहाँ पे पेशेंट्स की जगह पे सिमुलेटर्स हैं, और सिमुलेटर्स भी ऐसे नहीं है कि डमीज हैं, प्लास्टिक बॉडीज हैं, no, they are the controlled simulators जिनको मॉडिफाई किया जा सकता है as per the requirement. They cry, they bleed और उनके टीयर्स भी निकलते हैं। It is that level of simulation. और जो आप उन पे स्टिचिंग भी कर सकते हैं, आप उन पे डाइसेक्शन भी कर सकते हैं, that is the level of simulators that they have in the University of Georgia. I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर अच्छा मिल रहा है। और साथ में the university of Georgia की ये चीज़ अच्छी है, they do not wait till you know three four years to take you to the hospital. जो ये सिमुलेटेड हॉस्पिटल है ये आपका सेकेंड सेमेस्टर से ही वो स्टार्ट कर देते हैं, so that in the later years जब आप एक्चुअली में हॉस्पिटल में जाएं, so you have all that knowledge. क्योंकि स्ट्रेचर यूज करना भी एक फर्स्ट ईयर के बच्चे को नहीं आ, आता होता, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जो यूज़ करने नहीं आते हैं कि how to shift a patient from a stretcher to the bed या from the bed to the stretcher बिना पेशेंट को हार्म किए। ये सारी चीज़ें बहुत हॉस्पिटल मैनर्स में आती हैं। ये चीज़ें आपको पहले ही सिखा दी जाती है before you go to the actual hospital. अगर मैं हॉस्पिटल टाई अप की बात करूं तो द लार्जेस्ट हॉस्पिटल से इनका टाई अप है और आपकी जो भी प्रैक्टिस होगी वो उसी हॉस्पिटल में होगी और आपको अच्छा एक्सपोजर मिलेगा। You will not have to actually you know sort of wait कि हाँ हमारी बारी कब आएगी सीखने की। अच्छा एक्सपोजर है और पेशेंट इनफ्लो भी अच्छा है। The university of Georgia के बारे में एक मिथ है कि अगर आप the university of Georgia जा रहे हैं तो आप American Program में जाइए, but let me be very clear, आप जा करके उनकी वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। The university of Georgia में जनरल मेडिसिन का English में एक ही प्रोग्राम है, कोई American Program नहीं है। American Program के नाम पर आपको ज़्यादा फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। It is just single program, उसी में ही आपका एडमिशन होगा और उससे कुछ अलग नहीं है। So if you have something in your mind about the American program and the settlement in Germany, US, UK, तो वो चीज़ें छोड़ दीजिए। It is all same, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। वहाँ पे एक ही प्रोग्राम है सब बच्चों के लिए। Now moving on to the coaching, बहुत ही कम यूनिवर्सिटीज ऐसी होती हैं जो आपको कोचिंग प्रोवाइड करती है। The university of Georgia आपको नेक्स्ट की कोचिंग प्रोवाइड कर रही है स्टार्टिंग फ्रॉम थर्ड ईयर, क्योंकि ऑब्वियस है फर्स्ट सेकेंड थर्ड में जो आप पढ़ रहे हैं सिक्स ईयर के बाद आपको याद उतना नहीं रह पाएगा। That is the reason they are starting the coaching from the third year. So overall अगर मैं देखूं तो Georgia के हिसाब से ओके यूनिवर्सिटी है इन टर्म्स ऑफ बजट, क्योंकि Georgia का जो बजट है वो 35 प्लस जाता ही जाता है। इस यूनिवर्सिटी का लगभग 44 लाख तक जाता है। तो budget wise on the medium range है, but if I talk about the quality, quality काफ़ी अच्छी है। If you are thinking about the University of Georgia तो ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं and you will not face any issues in the future. I hope कि आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी about the University of Georgia. If so, make sure to hit the like button and I will see you in the next video. Thank you so much.